खबर बढ़वानी से सुप्रिम कोट की टिपड़ी के बाद नर्मदा बचाओ आंदोलन की बैनर तले महिलाई निकली सड़क पर कहा आज किसान महिला अधिकार दवस है सुप्रिम कोट महिलाओं के समेलोनों से दूरी बनानी को कहती है लेकिन महिलाओं को बिना जीवन में कुछ भी मुम्किन नहीं किसान आंदोलन के बाद सुप्रिम कोट के टिपड़ी की महिलाओं को आंदोलनों से दूर रहना चाहिए जिसके बाद आज नर्मदा बचाओ आंदोलन से जुड़ी महिलाओं में आक्रोश देखने को मिला महिलाओं ने आज जिला मुक्याले पर नर्मदा बचावा अंदूलन के बैनर तले आज रैली निकाल कर साफ कर दिया कि हमने विस्थापन की लड़ाई वर्शों लड़ी है आगे भी लड़ेंगे साथी कहा कि आज महिलाएं घर परिवार के साथ हर शेत्र में अपनी भूमी का दिखाती नजर आती है ऐसे में सुप्रिम कोट की चिपड़ी महिलाओं की भावना को आहत करती है जिसका हम विरूत करते हैं कि अंदोलन चल रहा है किस तरीके का अंदोलन है किसानों महिला अधिकार दिवस हैं तो हम महिलाएं किसान हैं मर्तूर हो वह भी घर्टी में काम करते हैं सब किसानी होते हैं तो हमारा 35 सालों से अंदोलन चल रहा है कि महिलाओं के आगवाई सी चल रहा है और आज सुप्रिम कोट बोल रही है कि अंदोलन से महिला आएं हड़ जाए क्यों हड़ जाए घर का पूरा काम महिला करते हैं बच्चे समलते हैं पती को समालते हैं पुरा परिवार को समलती ह और खेट में जो ही काम करती है, तो ऐसे कैसे बोलता है, हम तो अंदोलन में रहेंगे और अंदोलन का कार्य करेंगे, हम महिला आगे रहेंगी, हम कभी किसी से डरे नहीं न डराएंगे, हम किसान महिला है, खेटी में काम करती है, घर भी काम करती है वो, पर मोधी सरकार जो ती यह देश हमारा है। दूसरी बात है कि मोधी सरकार कहो कि सुरा मामा को वो आज राशन जो मिल आए गर्वयों को वो राशन भी खत्म करने वाली है। पर हम कहते हैं कि राशन चालू रखो और उसमें राशन कार में लिका है कि गरीब का दाना गरीब के ठाली में तो कहा है। खबर भारत वर्श के लिए बडवानी से आधित शर्मा की रिपोर्ट अपने शहर अपने प्रदेश की ताजा खबरों के लिए लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और हाँ पेल आइकन दबाना न भूल क्योंकि खबर हमारी पैसला जनतंत्र का